हेलो दोस्तों, tense और ट्रांसलेशन के इस पहले video में जैसा कि आप देख सकते हैं, अंग्रेजी बोलना कैसे शुरू करें। हम आपको शुरुआत से, बिल्कुल शुरुआत से अंग्रेजी कैसे बोलें ये सिखाएंगे। अगर आप हिंदी जानते हैं तो अंग्रेजी सीख पाएंगे, क्योंकि किसी भी भाषा को सीखने के लिए कोई एक अन्य भाषा का ज्ञान होना ज़रूरी है और आपको हिंदी आती है मीन्स आप अंग्रेजी सीख सकते हैं। हो सकता है कि आप अंग्रेजी बिल्कुल भी नहीं जानते हों, तब भी आप पूरे मन से इस video में और इसके बाद आने वाली वीडियोस में बताई गई चीज़ों को पढ़ें और अभ्यास करें, तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप इस video सीरीज के लास्ट तक में इंग्लिश बोलना सीख पाएंगे। ओके, चलिए हम शुरू करते हैं। आज के इस video में हम कुछ बेसिक वर्ड्स की इंग्लिश जानेंगे या फिर उन इंग्लिश वर्ड्स का हिंदी जानेंगे और इन्हें सेंटेंस में, छोटे-छोटे वाक्यों में कैसे यूज़ करते हैं ये देखेंगे। ओके, तो चलिए पूरे मन से इन वर्ड्स को पढ़ते हैं और याद करते हैं। Okay, M A M M means होता है हूँ, is, is means है, A R E R means हैं या फिर हो भी हो सकता है। Teacher, T E A C H E R, teacher means अध्यापक। Student, S T U D E N T, student means विद्यार्थी। Farmer, F A R M E R, farmer means किसान। D O C T O R, doctor means चिकित्सक। और भी ज़रूरी वर्ड्स आगे हैं, इनको हम देखते हैं, उसके बाद इन्हें सेंटेंसेस में यूज़ करेंगे। ओके, इन वर्ड्स को भी देख लेते हैं और इन्हें याद कर लेते हैं। हो सकता है कि पहली बार में ये वर्ड्स याद ना हों, याद ना रहें, फिर भी हम इन्हें बार-बार प्रैक्टिस करके याद कर सकते हैं और इन्हें सेंटेंसेस में यूज़ करेंगे। ओके, I means मैं, we means हम, you Y O you means तुम, ही मीन्स वह, she means वह, लेकिन ही लड़के के लिए आता है और शी लड़की के लिए आता है। Okay, they, T H E Y, they means way. It, I T, it means यह। This, T H I S, this means यह। यहाँ दिस और इट है, हम इन्हें बताएंगे कि कैसे यूज़ करते हैं। दोनों का मतलब यह होता है। Where, W H E R E, where means कहाँ। Who, W H O, who means कौन। What, W H A T, what means क्या। How, H O W, how means कैसे।
And let's go ahead and use these words in sentences. चलिए इन्हें आगे वाक्यों में यूज़ करते हैं। ओके, चलिए इन्हें ट्रांसलेट करते हैं, इंग्लिश बनाते हैं इन वाक्यों की। जब भी हम बात करते हैं किसी से या कुछ लिखते हैं तो ऐसे वाक्य आते हैं। सबसे पहले हम छोटे-छोटे वाक्यों को देखेंगे, इसके बाद क्रमशः और भी शब्दों को यूज़ करके बड़े वाक्य बनाएंगे और उन्हें सीखेंगे। चलिए पहले इन वाक्यों को देखते हैं। मैं अध्यापक हूँ। ओके, इसको कैसे इंग्लिश में बनाएंगे? तो यहाँ किसके बारे में बात कर रहे हैं? मैं के बारे में बात कर रहा हूँ। मैं, मैं अध्यापक हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं की अंग्रेजी होगी। मैं की अंग्रेजी क्या होती है? आई। तो यहाँ सबसे पहले क्या होगा? आई। और इसके बाद जो आखिरी में लिखा हुआ है हूँ, हूँ की अंग्रेजी लिखी जाएगी। सबसे पहले मैं की अंग्रेजी जो सबसे पहले नंबर पर है, और फिर हूँ की अंग्रेजी जो सबसे आखिरी में है, और उसके बाद अध्यापक की अंग्रेजी होगी यानी जो बीच में है। तो आई हूँ की अंग्रेजी क्या होती है? एम, I am. और अध्यापक की अंग्रेजी हमने बताया है पीछे, teacher, I am teacher. Okay, I am teacher. लेकिन यहाँ पर मैं एक टीचर हूँ इसलिए इसको ज़्यादा सही होगा कहना क्या? I am teacher. तो टीचर के स्थान पर अ टीचर लिख दें, I am a teacher. अब चलिए दूसरा सेंटेंस देखते हैं। क्या तुम विद्यार्थी हो या फिर क्या आप विद्यार्थी हो? तुम और आप हिंदी में एक ही हैं, लेकिन आप एक अच्छा शब्द माना जाता है, एक रिस्पेक्टफुल वर्ड है। ओके, क्या आप विद्यार्थी हो? इसको कैसे अंग्रेजी बनाएंगे? यह एक क्वेश्चन है, प्रश्न है कि नहीं? ऐसा प्रश्न पूछते हैं, क्या आप विद्यार्थी हो? तो इसका जवाब हम कैसे देते हैं पहले बताइए। हाँ, मैं विद्यार्थी हूँ। या फिर क्या कहते हैं, क्या आप विद्यार्थी हो? नहीं, मैं विद्यार्थी नहीं हूँ। तो कुल मिला के एक ऐसा क्वेश्चन है जिसके जवाब में हम हाँ या फिर ना बोलते हैं, हाँ या फिर नहीं बोलते हैं, और इतना ही जवाब पर्याप्त होता है। क्या तुम विद्यार्थी हो? नहीं। क्या तुम विद्यार्थी हो? हाँ। तो ऐसे क्वेश्चन को अंग्रेजी में कैसे लिखते हैं, चलिए ये देखते हैं। तो सबसे पहले अगर ऐसा क्वेश्चन आया है जिसके जवाब हाँ या ना होता है, तो उसके लास्ट में जो वर्ड होता है उसकी अंग्रेजी सबसे पहले लिखते हैं। ओके, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे? हो की अंग्रेजी। हो की अंग्रेजी होती है आर, हमने पीछे बताया है, उसको आप पीछे करके देख सकते हैं। हो की अंग्रेजी आर होती है या फिर हैं की भी अंग्रेजी आर होती है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे? हो की अंग्रेजी यानी आर। और ऐसे प्रश्न में क्या जो होता है, क्या लिखा है ना शुरू में, क्या की अंग्रेजी नहीं बनती है। ओके, क्या की कोई इंग्लिश नहीं बनाएंगे। तो अब कितना बचता है? तुम विद्यार्थी हो। हो की तो हमने बना लिया आर, अब क्या बचा? तुम विद्यार्थी। ओके, तो इसके बाद तुम की अंग्रेजी बनाएंगे और फिर विद्यार्थी की अंग्रेजी बनाएंगे। चूंकि तुम एक ही विद्यार्थी हो इसलिए स्टूडेंट के स्थान पर अ स्टूडेंट लिखते हैं, आर you a student. और उसके बाद प्रश्नवाचक यानी क्वेश्चन मार्क लगता है क्योंकि यह एक प्रश्न है, यह एक क्वेश्चन है। जैसा कि आपने देखा कि पहले सेंटेंस में मैं अध्यापक हूँ में सबसे पहले मैं, फिर हूँ, फिर अध्यापक की अंग्रेजी बनती है। लेकिन दूसरे सेंटेंस में सबसे पहले हो, फिर तुम, फिर विद्यार्थी की अंग्रेजी बनती है, क्योंकि यह एक क्वेश्चन है और इसमें यही रूल लगता है। अब तीसरा सेंटेंस है मैं विद्यार्थी नहीं हूँ। उसने पूछा कि क्या आप विद्यार्थी हो, तो मैं कह सकता हूँ कि मैं विद्यार्थी नहीं हूँ। इसको कैसे अंग्रेजी में बदलेंगे? तो सबसे पहले मैं की अंग्रेजी आई, फिर हूँ की अंग्रेजी लास्ट वाले की अंग्रेजी एम, I am. अब इसके बाद बीच में क्या बचता है? विद्यार्थी नहीं। तो अब हम पीछे से अंग्रेजी बनाएंगे, पहले नहीं की बनाएंगे फिर विद्यार्थी की बनाएंगे। जो बीच में बचता है उसमें हम पीछे से बनाते हैं, नहीं और फिर विद्यार्थी। तो I am not student. Okay, क्योंकि स्टूडेंट अकेला हूं मैं इसलिए अ स्टूडेंट लिख दूं, I am not a student. अब चलिए इन वाक्यों को अंग्रेजी बनाते हैं। वह डॉक्टर है, वह की या तो अंग्रेजी ही होगा या तो शी, लड़का के लिए ही, अगर कोई लड़की है उसके बारे में वह कह रहे हैं तो she. Okay, वह डॉक्टर है, पहले ही लिखेंगे, वह की अंग्रेजी ही, और फिर है की अंग्रेजी लिखेंगे। है की अंग्रेजी क्या होता है? Is, he is, और फिर इसके बाद डॉक्टर की अंग्रेजी। ओके, he is doctor. लेकिन यहाँ डॉक्टर एक ही है, वह कोई एक लड़का है इसलिए एक डॉक्टर की बात हो रही है, इसलिए डॉक्टर के स्थान पर अ डॉक्टर लिख दें, he is a doctor. इसी तरीके से वे किसान हैं, यहाँ हम वे की बात कर रहे हैं, यहाँ भी वे की अंग्रेजी सबसे पहले लिखेंगे, फिर हैं की अंग्रेजी लिखेंगे और इसके बाद बीच में बचता है किसान, उसकी अंग्रेजी लिखेंगे। वे की अंग्रेजी हमने क्या बताया? दे।
हैं की अंग्रेजी आर, तो they are farmer. Okay, they are farmer. लेकिन यहाँ वे बहुत सारे लोग हैं और इसलिए किसान जो है वो एक नहीं रह जाएगा, यानी फार्मर के स्थान पर यानी किसान बहुत सारे हो जाएंगे, यानी फार्मर के स्थान पर फार्मर्स लिखना पड़ेगा, प्लूरल बहुवचन लिखना पड़ेगा। ओके, तो दे आर फार्मर्स। ओके, अब अगला सेंटेंस, हम कहाँ हैं। हम कहाँ हैं, यह एक प्रश्न है, आप समझ सकते हैं हम कहाँ हैं। इसका जवाब भी अगर देना चाहें दें। सपोज आप ही प्रश्न करिए हम कहाँ हैं, तो जवाब मिलेगा हम घर पर हैं, हम स्कूल में हैं, हम बाहर हैं, ऐसा कोई जवाब मिलेगा। इसका जवाब तो हम हाँ या नहीं में तो नहीं दे सकते। क्या हम कह सकते हैं कि हम कहाँ हैं का जवाब हाँ नहीं, ऐसा तो नहीं कह सकते। इसलिए यह एक प्रश्न है, लेकिन दूसरे प्रकार का प्रश्न है। इसमें हम यस और या फिर नो नहीं कह सकते, हाँ या ना नहीं कह सकते। हमें बताना पड़ेगा, उस लोकेशन को बताना पड़ेगा कहाँ है। तो ऐसे प्रश्न की अंग्रेजी बनाने के लिए सबसे पहले उसी प्रश्न की इंग्लिश लिखते हैं, जो प्रश्नवाचक वर्ड होता है, शब्द होता है, उसकी अंग्रेजी लिखते हैं। कहाँ, कहाँ की अंग्रेजी सबसे पहले लिखेंगे, वेयर। ओके, वेयर होता है W H E R E, where. और उसके बाद हमने जैसा कि पहले दूसरे प्रकार के प्रश्न में बताया है, उसके बाद हम सबसे लास्ट में जो होता है उसकी अंग्रेजी लिखते हैं। तो वेयर सबसे लास्ट में यहाँ पर हैं है, तो वेयर हैं की अंग्रेजी वेयर आर, और इसके बाद क्या बचता है, इसके बाद बचता है हम, और इसके बाद हम हम की अंग्रेजी लिखेंगे where are we, where are we, और उसके बाद एक प्रश्न चिन्ह लगाएंगे। ओके, क्योंकि यह एक प्रश्न है।
And if you think the video was helpful to you, please share it. And if you're watching the channel for the first time, please subscribe to the channel to get notified when I upload new videos. Thanks for watching.